Hello guys, welcome back to ComicHind. हम आ चुके हैं thor के ट्वेंटियथ पार्ट में और ये God of Hammers का भी सेकंड पार्ट है। तो अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं। तो जैसा कि हम अभी तक देख चुके हैं, काफी टाइम से thor को अपने हैमर के साथ इश्यू हो रहे थे। कभी-कभी तो वो उसके उठाने के लिए हैवी हो जाता था, तो कभी-कभी उसे कोई भी और उठा लेता था। बट अभी तो मैटर और भी ज्यादा खराब हो गया है, क्योंकि वो अपने हैमर को avengers माउंटेन में छोड़ के आ जाता है, बट वो वहां से चोरी हो जाता है। बट thor भी अभी एक भविष्यवाणी से परेशानी में है, जो कि ये है कि God of Hammers खत्म करेगा किंग ऑफ asgard को, और वो भी उसी के हैमर के साथ। तो वो इसके लिए थ्रॉग को भेजता है हैमर को खोजने के लिए। इसी बीच वो और उसके पिता जाते हैं निडावलियर में, जो कि बोनो का घर है, और वहीं पे Mjolinr का भी जन्म हुआ था। वो दोनों वहां सवालों का जवाब लेने के लिए जाते हैं, बट वो देखते हैं कि वहां सभी की मौत हो चुकी है और वो उसी के हैमर से हुई है। तो यहाँ हमें बताया जाता है कि कुछ अजीब हुआ। जो हैमर था वो बोला, उसने वनियर की घाटियों को तबाह किया, उसकी इको अल्फाइम के जलते हुए किनारों तक पहुंची और वो मुस्फलहाइम की एशेज तक भी पहुंची। उसकी इको हर एक रियासत तक पहुंची, वैसे ही गरजते हुए जैसे ऑल फादर ने जब इसमें जादू किया था। बट अभी इसके पीछे कोई थंडर या कोई वर्ड नहीं बचा, बची है तो बस उरु की आवाज, हड्डियों को तोड़ने की आवाजें। जहां युद्ध विराम था, जहां शांति थी, वो भी टूट गई। अभी तो कान फाड़ देने वाले युद्ध के ड्रम्स की आवाजें आ रही हैं, क्योंकि धनुष और भालों को तान लिया गया है। एक नया गॉड राइज हो गया है, एक God of Hammers जो अपने साथ गुस्सा, आग, युद्ध और मौत लेके आया है। तो ये सीन है निडावलियर का। यहाँ thor ने किसी डेड बोने को उठाया होता है और वह बहुत ही ज्यादा निराश भी है। तो thor कहता है, ये है ईतरी, यहाँ का फॉर्ज मास्टर, जो बुरी और ब्रॉक का भाई था, एक वांडा का पति था और किंड्रा का पिता। ये वही है जो इस वर्ल्ड में Mjolinr को लेके आया उरु में से। ये इन बोनों का किंग था, तुम्हारा बदला लिया जाएगा। तो यहाँ वो अपने घुटनों के बल बैठा होता है। तो तभी odin उसको कहते हैं, बहुत हो गया, कोई भी किंग अपना शासन घुटनों के बल नहीं चला सकता। तो वो उठते हुए odin को कहता है, ये वाले के दिल में जो भी आएगा वो वैसा ही करने वाला है और आपको अपने किंग से जुबान संभाल के बात करनी चाहिए। तो odin कहते हैं, अच्छा नहीं तो क्या होगा, तुम दोबारा से अपनी माँ के पास जाके रोने वाले हो। तो हम देखते हैं कि thor को गुस्सा आ जाता है, उसकी आंखें बिजली जैसे चमकने लगती हैं। odin कहते हैं क्या? तो वो यहाँ odin पे ही हमला कर देता है। वो काफी पीछे की ओर जाके गिर जाते हैं। odin कहते हैं, ओ मैं अभी बूढ़ा हो गया हूँ। तो तभी thor भी वहाँ आता है और कहता है, आपको लगता है ये फनी है? आप एक ऐसी रियासत में खड़े हो जो ग्रेवयार्ड बन चुकी है और आपको हंसना है और मेरा मजाक उड़ाना है, मेरा मजाक उड़ाओगे? तो odin उसको कहते हैं, मैंने तुम्हें काफी आजादी दी है बॉय, बट अगली बार तुमने झगड़ा किया तो मैं तुम्हें छोड़ने नहीं वाला। तो वो चिल्लाता है, ये देखो इसको, ये सब आपकी गलती है, तुम्हें दिखता नहीं क्या बूढ़े पागल? वो पहले डोनाल्ड ब्लेक पागल हो गया। आपको पता है ना आपका जादू खत्म हो जाने से कितने लोगों की मौत हुई, और अभी ये देखो उस हैमर में जो जादू था कि जो उसके काबिल है वही उसको उठा पाएगा, वो भी खत्म हो गया है। वो भी जादू आपका था ना, जिसकी वजह से किसी God of Hammers ने उसको चुरा लिया है। आप अपने आसपास देखो पिताजी, सब कुछ टूट चुका है, सब खत्म हो चुका है। जिसको भी आपने हाथ लगाया, जिसको भी आपने बनाया, वो टूटने की कगार पे है। odin कहते हैं मेरा विश्वास करो, मैं भी ये देख सकता हूँ। तभी वो टेलीपोर्ट होके कहीं और पहुंच जाते हैं। तो thor कहता है ये क्या? तो odin कहते हैं ये तुम्हारा भाई है, वो हमें योटनहाइम में ले आया है। तो वो चिल्लाता है हेलो लोकी। तो लोकी कहता है हाँ हाँ ठीक है, मुझे माफ करना, मैंने तुम्हारी बाप बेटे की बातचीत को बीच में ही रोक दिया, बट मुझे लगता है क्या तुम अपना कुछ कहीं भूल तो नहीं गए। तो thor कहता है ओह नो, ये हैमर ने किया है। तो वो लोग वहाँ देखते हैं कि तबाही मची होती है। तो यहाँ लोकी कहता है ये तुमने ही कहा था ना, या तो पीस होगा या तो थंडर होगा, बट अभी तुम्हारा पीस कहाँ है, तुम्हारा थंडर कहाँ है, तो बताओ तुम्हारा हैमर कहाँ है। तो thor उसको कहता है वो है कौन। तो तभी odin चिल्लाते हैं ये कोई पागलपन है, जो God of Hammer है वो एक मिथ है, ऐसी कितनी ही भटकाने वाली भविष्यवाणियों को मैंने कुचला है, और वो भी पता नहीं कितने ही सालों से। तो लोकी कहता है क्या होगा अगर ये कोई मिथ ना हो। तो odin कहते हैं ये अलग है लोकी, ऐसा कोई गॉड होता तो मुझे पता होता। तो तभी thor odin को कहता है मैंने आपसे नहीं पूछा था। तो लोकी कहता है तुम दोनों मेरी बात सुनो, अभी हम यहाँ पे बातचीत में लगे हैं और वहाँ सभी रियासतें तुम्हारे खिलाफ लड़ाई की तैयारी में लगी हैं, चाहे इसके पीछे कोई और क्यों ना हो, उनको लगता है कि ये तुम्हारी वजह से हुआ है भाई। अभी तो मैंने उनको संभाला हुआ है, बट मुझे नहीं लगता कि मैं उनको और ज्यादा टाइम तक रोक भी पाऊंगा। तो मुझे ये नहीं जानना कि तुम दोनों के बीच में चल क्या रहा है, बट जो भी है उसको निपटा लो, क्योंकि चाहे तुम उसको कोई भविष्यवाणी कहो या कोई मिथ कहो, बट वो जो भी है वो सच में है। मैंने पूरा यूनिवर्स घूमा ताकि मुझे इस गॉड के बारे में पता चल पाए, बट इसके बारे में जो भी जानकारी थी उसको तबाह कर दिया गया है, और वो भी कुछ ही टाइम पहले किया गया है। बट जो भी मुझे पता चला उससे एक ही कहानी निकलती है कि जो God of Hammers है वो राइज करने वाला है, वो दस रियासतों में आग लगा देगा और वो asgard के आखिरी किंग को भी खत्म करने वाला है, और उसके बाद कुछ भी नहीं बचने वाला। उसके बाद जो साउंड बचेगी वो होगी फॉर्ज की, जलने की और गुस्से की, जैसे कि God of Hammer नई शेप दे रहा होगा वर्ल्ड को। और odin कहते हैं अगर उसने दस रियासतों में आग लगा दी तो उनमें एक और बड़ा युद्ध भी छिड़ जाएगा। हमने वो डांस पहले ही देखा हुआ है ना, जिसने हमें हिला के रख दिया था। तो लोकी कहता है आपने कुछ गलत समझ लिया, वो युद्ध के लिए नहीं जाने वाले। तो तभी thor कहता है वो सब कुछ जला देने वाले हैं। तो तभी odin कहते हैं मुझे तुम्हें कुछ बताना है thor. तो वो कहता है वेट, मुझे बाइफ्रॉस्ट की स्मेल आई। तभी वो कहता है सिर्फ और थ्रॉग, तुम दोनों को कुछ मिला क्या? तो वो दोनों शौक में होते हैं। वो कहते हैं तुम्हें हमारे साथ आना होगा, और वो उसको कहीं भेजते हैं। तो वो कहता है तुमने मुझे कहाँ भेज दिया, ये रियासत कौन सी है? तभी वो चौंक जाता है। वो कहता है नहीं, ऐसा नहीं हो सकता, यहाँ नहीं, मिडगार्ड में नहीं। और उसके आंसू आ जाते हैं। वो देखता है कि ब्रॉकस्टोन भी तबाह हो चुका है। अभी उसकी आंखों में गुस्सा आता है, उसके आसपास सब कुछ कांपने लगता है। वो उठता है और चिल्लाता है। वो देखता है कि उसका हैमर उसके पास आता है। वो कहता है फाइनली मेरे पास आओ। बट तभी वो चौंक जाता है क्योंकि हैमर उसके पास नहीं आया, वो तो उस पर हमला करने के लिए आया है। तो यहाँ धमाका होता है। वो कहता है अभी ये क्या है, ये कैसे हो सकता है। उस पर दोबारा से हमला होता है। वो खांसते हुए कहता है कौन है वहाँ, कौन है? बट वो हैमर उस पे बार बार हमला करता है। तो यहाँ thor की बहुत ही ज्यादा पिटाई होती है। तो वो गुस्से में चिल्लाता है कौन हो तुम, तुम जो भी डरपोक हो मेरे सामने आओ, छुपना बंद करो और मेरे सामने आओ, मुझे बताओ तुम्हारा नाम क्या है। तो यहाँ हमें बताया जाता है उसके बाद ज्यादा शब्द तो नहीं बोले गए थे। जब उसकी पिटाई हो रही थी तब उरु एक गॉड की हड्डियां तोड़ रहा था। अभी ना तो कोई पीस होने वाला है तो ना ही कोई थंडर। तो तभी thor को आगे से आवाज आती है, ओ तुम तो मेरा नाम जानते हो, तुम तो हमेशा से जानते हो। तो thor भी चौंक जाता है, वो कहता है नहीं। तो उसे आवाज आती है कि मैं God of Hammers हूँ। तो उसके बाद हैमर बोलता है, वो कहता है मैं Mjolnir हूँ। तो यहाँ हम देखते हैं कि ये तो उसी का हैमर है। ओ गाइस, इसी के साथ हमारा ये पार्ट खत्म होता है। अगर अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए। हम भी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।